हाई everyone so let's move towards our today's topic which is so what happens in the sixth week of human development basically it happens like elbow formation होती है अच्छा lower limb वगेरा तो मैं आपको बताया दिये है सारी चीज़े हैं प्लेट वगेरा लेकिन six week में क्या होता है elbow formation होना शुरू हो जाती है ठीक है elbow formation होती है साथ ही साथ digits की जो lines है वो अप्यर होना हो जाती है digits separate नहीं होती है six week में digits separate नहीं होती है I'm repeating this sentence again and again के six week में digits separate नहीं होती है हम अभी six week पर एता digits की line appear हो जाती है ठीक है नब जैसे हम paper को अगर fold करते हैं और फिर वहाँ पेपर को flat करते हैं तो बीच में लाइन आती है लेकिन पेपर separate तो नहीं होता ना तो basically वह line आती है six week में और फिर जब हम paper को फारते है उस line के through तो वह होता है eight week में paper नहीं पढ़ता एट week में digit form होती है digit separate होती है और digit separate क्यों होती है by the help of by the mean of hypothesis खेर उसमें हम टॉपिक में नहीं हम अभी six week में तो six week में और क्या होते है six week में मज़े की बात यह कि auricular hill locks appear होते है auricular hill locks क्या होते है तक्रीबन six auricle तक्रीबन क्या exact six auricular hill locks are present which form auricular external air ठीक है external air जो है हमारे जो कान है वो एक शेल टाइप बनाव है तो six auricular hill locks present होते है फिर auricular canal जो अंदर कान साफ करते हैं किस तरह कान हम बाहर से साफ करते हैं लेकिन अंदर canal है एक खड़ा टाइप है एक ग्रूव है एक depression कह सकते हैं तो उसे कहते है auricular canal वो फार्म होना शुरू हो जाती है साथ ये साथ मज़े की बात आपका सर दिमाग आपका दिमाग आपके दिल के करीब चरा जाता है यानि आपका head band करता है on the towards the heart मज़े की बात six week of development में umbilical herniation होती है अब ये umbilical herniation क्या होती है umbilical herniation basically होती है कि जहां पर जो swelling belly button वहां पर swelling शुरू हो जाती है यह एक normal process है यह कोई dangerous नहीं होता ठीक है तो यह बात दिमाग में रखेगा अन्यों आप इसको abnormality में रहते हैं साथ ही साथ motor nerve limbs की तरफ move करना शुरू कर देती है अपर लिप फॉर्म करना शुरू कर देता है और नोस भी फॉर्म हो जाती है साथ ही साथ adrials septum form होते हैं अब यह याद रखेगा adrials septum का form होते हैं adrials septum six week में फॉर्म होते हैं so guys take care of yourself and study hard work hard and good luck